Welcome back to my channel दोस्तों। तो जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे पास जो है I F B six point five K G का वॉशिंग मशीन है। इसमें मेन जो प्रॉब्लम है हमारा वाटर इनलेट नहीं हो पा रहा है। तो यहाँ से वाटर इनलेट होनी चाहिए, वाटर इनलेट हमारा नहीं हो पा रहा है। तो अभी हम इसको ऑन करेंगे, ऑन करके एक्सप्रेस वॉश में सेट करेंगे। एक्सप्रेस वॉश में यूजुअली क्या होता है, फर्स्ट वाटर लेगा, उसके बाद हमारा पल्सलेटर घूमेगा। तो मैंने एक्सप्रेस वॉश में सेट किया है, अभी मैं इसको ऑन करूँगा। ठीक है, यहाँ से हमारा डायरेक्ट सोलनेट वाल ऑन होनी चाहिए। ऑन होने के बाद हमारा वाटर जो है इनलेट होते रहना चाहिए, पर इस तरह का किसी भी यहाँ पे प्रोग्राम नहीं हो रहा है। तो इसके लिए हम कुछ देर वेट करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ट्वेंटी एट मिनट्स है, एक मिनट के अंदर ही अंदर ये हमारा वाटर लेने चाहिए। देखते हैं। तो जैसे यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ट्वेंटी सेवन मिनट यहाँ पर गिर चुका है, तब भी हमारा किसी भी तरह का वाटर इनलेट नहीं है। तो इस तरह के प्रॉब्लम में हम यहाँ पर सोलनेट वाल को चेक करेंगे। तो चलिए देरी ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो अभी मैंने इसके साथ जो कवर आता है उसको मैंने हटा दिया। तो फटाफट से हम इसके जितने भी स्क्रूस हैं इनको निकाल लेंगे। तो देखिए दोस्तों, इसके ऊपर जो भी कवर लगा हुआ था उसको मैंने रिमूव कर दिया। रिमूव करने के बाद ये रहा हमारा सोलनेट वाल्व, जो कि वाटर इनलेट के लिए यूज़ होता है। तो इसको अभी हमें टेस्ट करना है। टेस्ट किस तरह से करना है, आपको पावर ऑन करना है, एक्सप्रेस वॉश पे आपको सेट करना है। एक्सप्रेस वॉश पे सेट करने के बाद यहाँ पर आपको टेस्टर की मदद से चेक करना है कि आपकी वोल्टेज की सप्लाई ठीक है या नहीं। तो वही चीज़ अभी मैं करने वाला हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैंने प्रोग्राम को एक्सप्रेस वॉश में सेट किया है। अभी मैं टेस्टर की मदद से जो है टेस्ट करूँगा। तो यहाँ पर हमारा लाइट ग्लो नहीं हो रहा है, इस साइड पे हमारा लाइट ग्लो हो रहा है। तो इसका मतलब हमारा पीसीबी भी ठीक है, जितने भी वायर्स हैं, जो भी कनेक्टिविटी इसको देना चाहिए वो सारे वायर्स भी हमारे ठीक हैं। ना ही रैट कटिंग है, ना ही हमारा पीसीबी में किसी तरह का प्रॉब्लम है। तो जो भी प्रॉब्लम होगा हमारा इनलेट वाल्व से प्रॉब्लम होगा, जो कि हमारा सोलनेट वाल्व इनलेट वाल्व दोनों एक ही है। जब भी मैं सोलनेट बोलूँ या इनलेट बोलूँ दोनों एक ही है, ठीक है। तो इसको अगर हम रिप्लेस करेंगे तो हमारी प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो सकती है। इसको रिप्लेस करने का तरीका मैं आपको बता दूं। फर्स्ट जो है इसका आप परफेक्ट एक पिक्चर ले लें, पिक्चर फोन में कैप्चर कर लें ताकि आपको इसका डायरेक्शन का पता लगे, वायरिंग का पता लगे, सारी चीज़ें जो है आप फोटो अगर मेंटेन रखोगे तो आपको फिटिंग करते वक्त किसी भी तरह का प्रॉब्लम नहीं होगा। और एक और चीज़ यहाँ पर आपको एसी का है, डीसी का है, दोनों भी चेक करना पड़ेगा। मैक्सिमम जो है एसी के ही आते हैं, एसी करंट के आते हैं, डीसी के मैक्सिमम नहीं आते। कुछ कुछ ऐसे जो होते हैं उनमें डीसी का आता है, ठीक है। तो यहाँ पर एसी डीसी जैसे आपने चेक कर लिया, उसके बाद इसको रिमूव करना है, दूसरा पार्ट लाओगे फिट करोगे तो आपकी प्रॉब्लम जो है पूरी तरीके से सॉल्व हो पाएगी, ठीक है। अभी मैं इसको रिमूव कर लूँगा, पूरा डिसेबल कर लूँगा पावर ऑफ करके।
तो अभी देखिए दोस्तों, हमने इसको रिमूव कर दिया। रिमूव करने के बाद यहाँ पर हमारा एसी करंट का ही सोलनेट वाल्व है। तो अभी हम इसको नया वाला लाएंगे, रिप्लेस कर देंगे, तो हमारी प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो सकती है। तो अभी देखिए दोस्तों, ये हमारा पुराना वाला सोलनेट वाल्व है और ये हमारा नया वाला, ठीक है। तो अभी हम इसको मल्टीमीटर की मदद से चेक करते हैं। ओम्स मीटर में रखा हुआ है मैंने। तो ये जो है हमारा पुराना वाला है, इसकी रीडिंग को हम चेक करेंगे। तो यहाँ पर हमें किसी भी तरह का रीडिंग देखने को नहीं मिल रहा है। उसी तरीके से नए वाले को हम टेस्ट करेंगे। तो यहाँ पर आप रीडिंग देख सकते हो 4.4 है, ठीक है। इस तरह से जब हमें रीडिंग देखने को मिलेगी, ये हमारा सोलनेट जो है अच्छा रहेगा। अगर रीडिंग कुछ भी नहीं आए तो हमारा सोलनेट जो है ख़राब हो चुका है। तो अभी देखिए दोस्तों, हमारा जो नया वाला सोलनेट वाल्व है उसको हम बिठा लेंगे। उससे पहले ये जो हमारा रबर सील है इसको हम हटा देते हैं और ये हमारा जो पुराना वाला है यही सही लग रहा है मुझे, इसी को हम बिठा लेंगे, ठीक है। ठीक है, ये हमारा बैठ चुका है। अभी हम इसके अंदर डायरेक्ट बिठा सकते हैं। तो ये अभी हमारा परफेक्टली बैठ चुका है। तो ये जो हमारा पावर सप्लाई है, इसको हम पावर सप्लाई भी अटैच कर देंगे। तो अभी हम इसको टेस्ट करते हैं ऑन करके। अभी मैं इसको ऑन कर रहा हूँ। तो देखिए अभी मैंने एक्सप्रेस वॉश में इसको ऑन किया है प्रोग्राम को, तो ये हमारा सोलनेट वाल्व जो है ऑन हो चुका है। आवाज़ भी आप सुन सकते हो, ठीक है। बस इतना ही, हमने सोलनेट वाल्व को चेंज किया तो हमारी प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो चुकी है। अभी हम इसको टोटली पैक कर देंगे। पैक करके अभी हम इसको वाटर कनेक्शन दे के टेस्ट करेंगे। तो अभी हम इसको ऑन करते हैं दोस्तों। पावर को मैंने ऑन कर दिया, प्रोग्राम को सिलेक्ट करते हैं एक्सप्रेस वॉश में। जैसा मैं इसको ऑन करूंगा यहाँ पर आपको हमिंग साउंड के साथ वाटर इनलेट होता हुआ दिख जाएगा, कुछ इस तरह से, ठीक है। वाटर जो भी है टॉप लोड के जितने भी वॉशिंग मशीन से सारे जो है वी शेप में आपका वाटर को इनलेट करेंगे। अगर आपका इस तरह से इनलेट नहीं हो पा रहा है उस कंडीशन में आप एक बार फिल्टर को जरूर चेक करें, उसको साफ सफाई कर दें, तो दोबारा से आपका वी शेप में इनलेट होना चालू हो जाएगा। और दूसरी मेन इंपॉर्टेंट बात मैंने आपको नहीं बताई थी, एरर कोड। एरर कोड जो यूजुअली होता है, जैसे अभी मान लो आपका वॉशिंग मशीन एलजी का है, एलजी का जो वॉशिंग मशीन है आपको एक एरर कोड डिस्प्ले करेगा आई करके, आई मतलब इनलेट एरर होता है। और दूसरी चीज़, अगर आपका यहाँ पर IFB का है, IFB usually देता है आपको टीपी एरर। टीपी में आपको मेन जो रीजंस आते हैं, टैप आपका ऑन है या नहीं, और दूसरी चीज़ फिल्टर आपका सही है नहीं, और तीसरी चीज़ हमारा इनलेट वॉल्व। ये तीनों चीज़ यहाँ पर चेक करने के लिए बोलता है। अगर आपको डाउट है तो आप एक बार इन सर्विस मैनुअल को चेक करें, या आप ओनर मैनुअल बोलो, सर्विस मैनुअल बोलो, दोनों एक ही है। जितने भी वॉशिंग मशीन हैं सारे जो है ओनर मैनुअल में आपको एरर कोड्स के साथ में वहाँ पर आपको प्रॉब्लम ट्रेसिंग की पूरी जो है जानकारी वहाँ पर आपको दे देंगे।
आप एक बार ओनर मैनुअल को पढ़िए, वहाँ पर भी आपको इन्फॉर्मेशन पूरी तरीके से मिल जाएगा। और मैनुअल चेक करने की बात की जाए तो मैनुअल जैसे मैंने आपको बताया था इस वीडियो में, उसी तरीके से मैनुअल आपका चेक हो जाएगा। तो फर्स्ट जो है यहाँ पर आपको एक बार फिल्टर को चेक करना है, फिल्टर आप ज़रूर चेक करें। फिल्टर जब आप निकालोगे इस तरह से क्लीन मिलना है, पूरी तरीके से फ्रेश मिलना है। इस तरह से अगर आपको नहीं मिले, आप एक बार फिल्टर को साफ करके दोबारा से लगा के ऑन करके चेक करें। अगर आपका नहीं आ रहा है तो आपका इनलेट वॉल को प्रॉब्लम हो सकता है। अगर मैं आपको डिफ्रेंशिएट करके क्लियरली अगर मैं बताते चलूँ, हमिंग साउंड देगा हमेशा आपका इनलेट वॉल्व, हमिंग साउंड या वाइब्रेशन देगा। इस तरह से अगर आपको साउंड देखने के मिले तो आपका इनलेट इनलेट वॉल्व जो है सही रहेगा। और दूसरी चीज़, इनलेट वॉल्व की हमिंग साउंड भी आ रही है, वाइब्रेशन भी आ रहा है, तब भी आपका वाटर नहीं आ रहा है, उस कंडीशन में आपका जो प्रॉब्लम होगा हमारा फिल्टर से रिलेटेड। फिल्टर अगर आप साफ करोगे, अगर आपका हमिंग साउंड वाइब्रेशन सही दे रहा है तो आपका वाटर जो है हंड्रेड परसेंट आ जाएगा। ठीक है, जो भी जानकारी थी मैंने आपको क्लियरली बता दी है। अगर आपको फिर भी डाउट है, अगर आपको एरर कोड दे रहा है, उस कंडीशन में आप मैनुअल को पढ़िए। मैनुअल आपको रखना ज़रूरी होता है, मैनुअल में आपको सारी डिटेल जो है अच्छी तरीके से बता देगा। अगर आपको तब भी कुछ समझ नहीं आ रहा है तो आप एक बार कॉल सेंटर को कॉल करें, जो आप कंपनी की ऑथराइज्ड कॉल सेंटर होती है उनको एक बार कॉल करके आप उनसे बात करें तो आपका टेक्नीशियन जो है ट्वेंटी फोर आवर्स में अलर्ट हो जाएगा। ठीक है, तो इस वीडियो के जरिए से जितनी भी जानकारी देनी थी मैं सारी जानकारी जो है इन्फॉर्मेशन आपको दे दिया है। I hope कि आपको वीडियो के जरिए से जो भी इन्फॉर्मेशन मिलना था सारा जो है मिल चुका होगा। तो आज के लिए बस इतने ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ में। Thank you, thanks for watching.